नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel SSC mentors online classes में। फ्रेंड्स, आज के इस सेशन में हम देखने वाले हैं जो top 50 spotting Errors की सीरीज चल रही थी Subject Verb Agreement topic से, इसमें पार्ट थ्री देखेंगे। ऑलरेडी हम दो पार्ट कवर कर चुके हैं। अगर आपने इससे पिछले के दो पार्ट नहीं देखे हैं तो यूट्यूब के प्लेलिस्ट पे जाके आप वो दोनों पार्ट देख सकते हैं। ये जो आज का टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ज़रूर इसको अटेंड करें। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, पेन पेपर लेके बैठें, अपने साथ साथ क्वेश्चंस को मार्क करते चलें और अंत में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कितने मार्क्स आपके बन रहे हैं। पर क्वेश्चन का एक मार्क है, ठीक है, और नेगेटिव मार्किंग भी है इसमें, पॉइंट टू फाइव नेगेटिव मार्किंग है। क्लियर? तो नेगेटिव करके ही बताना है आपने कितने आपके सही हुए और कितने आपके गलत हुए और टोटल मार्क्स, ठीक। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें ताकि वीडियो की रेगुलरली नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, अगर इस, इस क्लास की पीडीएफ आप चाहते हो तो telegram channel को अवश्य ज्वाइन कर लें, वहां पर आपको क्लास की नोटिफिकेशन, पीडीएफ और स्टडी मटेरियल मिलता रहेगा। उम्मीद करता हूं आप लोग तैयार हो गए इस सेशन को अटेंड करने के लिए। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। इससे पहले हम लोग थर्टी क्वेश्चंस कर चुके हैं दो लेक्चर्स में। अगर आपने वो नहीं देखा तो अवश्य वो देख लें, उससे भी आपको काफ़ी फायदा होगा। और ये सेशन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, जो अपकमिंग एग्जामिनेशन हैं आपके SSC CGL, CHSL, CPO, IB ACIO, AIRFORCE GROUP X, GROUP Y दोनों के लिए ये टेक्निकल नॉन टेक्निकल, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं। ग्रुप एक्स और ग्रुप वाई में इंग्लिश एक कंपलसरी सब्जेक्ट है। अगर आप इंग्लिश में फेल हो जाते हो तो आपकी कॉपी आगे चेक नहीं होती है, ठीक है। इंग्लिश का वेटेज सबसे ज़्यादा सीपीओ के एग्जाम में होता है, ढाई सौ नंबर की इंग्लिश आती है वहाँ पे, मतलब कि पूरा का पूरा एग्जाम आपका इंग्लिश के बेस पर है। Is it clear guys? तो बिल्कुल भी इसको मतलब लाइटली ना लें, आप लोग इंग्लिश को पढ़ना स्टार्ट कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा रीडिंग हैबिट्स डालें, ठीक है, ताकि आपकी इंग्लिश इंप्रूव हो। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा आपको, और हर क्वेश्चन के लिए मैं आपको पाँच से दस सेकंड दूंगा और आप मार्क करो, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपने क्वेश्चन को मार्क कर लिया होगा। क्वेश्चन है, neither the captain nor his man are afraid of fighting. देखो इस क्वेश्चन में क्या एरर होगी। सबसे पहले तो Subject Verb Agreement की थ्योरी जब मैंने पढ़ाई थी आपको सारथी के यूट्यूब चैनल पर, अगर आपने वहाँ पे पढ़ा होगा या कहीं भी पढ़ा होगा तो आप आराम से इसको मार्क कर लोगे। क्लियर? तो दोस्तों इसमें देखो क्या करना है हमें, कभी भी तीन वर्ड याद रखना, ईदर और, नीदर नॉर ठीक है, नॉट ओनली बट ऑल्सो, ये कैसे, ये पेयर है conjunction pair, not only but also, ठीक है। ये आपको इस टाइप के अगर कीवर्ड देखने को मिले तो आपने वर्ब हमेशा नियरेस्ट नाउन के हिसाब से देखनी है। अब देखो वर्ब यहाँ पे कहाँ पे आ रही, आर पे आ रही, आर से पहले हमारे पास कौन सा नाउन है, मैन, कौन सा वाला है, एम ई एन। ये कौन सा होता है बच्चों, ये प्लूरल होता है, ठीक है। इसको बड़े ध्यान से देखना, कई कई बार हम लोग भावनाओं में बह बह जाते हैं और फिर उसको देखते नहीं है और फिर ज़बरदस्ती यहाँ पे हम इज मार्क करके आ जाते हैं, ठीक है। तो अब देखो मैन के हिसाब से वर्ब हमारी कैसी आनी चाहिए थी, प्लूरल आनी चाहिए थी ना, तो प्लूरल है, है बिल्कुल है। अफ्रेड ऑफ फाइटिंग, एक चीज़ याद रखना कि अफ्रेड हमेशा अपने साथ क्या लेता है, ऑफ, ऑफ लेता है, फिक्स प्रपोजिशन है, ठीक है। अफ्रेड फ्रॉम भी होता है और अफ्रेड ऑफ भी होता है, ठीक है। किसी चीज़ से डरना तो अफ्रेड ऑफ, क्लियर। तो यहाँ पे क्या एरर होगा, यहाँ पे कोई भी एरर नहीं है, ये sentence absolutely hundred percent error free है। तो जिस भी लोगों ने, जो भी स्टूडेंट इस क्वेश्चन का एरर नो एरर मार्क कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है, वो अपने आप को एक मार्क अवॉइड कर लें, ठीक है। जिनका गलत है वो पॉइंट टू फाइव नेगेटिव कर सकते हैं। ये क्वेश्चन सी जी एल दो हज़ार सोलह में पूछा गया था। देखो फ्रेंड्स, आपके एग्जाम में छोटे-छोटे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो आप लोग को जरूरी नहीं है कि आपने लंबे-लंबे क्वेश्चंस करने हैं, ठीक है। तो सिंपल क्वेश्चन आते हैं तो हम लोग उसी टाइप की प्रैक्टिस करेंगे, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, my brother along with his friends are going on a tour, what is the error in this sentence. I hope आपने आंसर को मार्क कर लिया होगा। देखो जब भी ये कुछ कीवर्ड हैं स्पेशल, इनको मैं बोलता हूँ गोल्डन कीवर्ड्स हैं ये आपके, along with, together with, in addition to, besides, not with, ठीक है। इस टाइप के जो कीवर्ड हैं, तो फ्रेंड्स इस टाइप के कीवर्ड्स आपको देखने को कभी भी मिले, ठीक है, तो आपने हमेशा याद रखना है, क्या याद रखना है कि जो आपकी वर्ब है वो हमेशा फर्स्ट नाउन के हिसाब से आएगी, ठीक है। तो माई ब्रदर यहाँ पे क्या होगा आपका, सिंगुलर। अगर जब सिंगुलर है नाउन तो वर्ब भी कैसी आएगी, सिंगुलर। तो आर की जगह क्या होना चाहिए था, इज। क्लियर। तो कौन कौन से वर्ड्स है मेरे साथ एक बार फिर से रिपीट करिए, आप जहां भी बैठे हो इन चीज़ों को दोहराइए। Along with, together with, in addition to, besides, like, unlike, ठीक है, अकम्पनाइड बाई, इतने सारे वर्ड्स हैं, ये जनरली हर एग्जाम में आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। ये एक्सप्लेनेशन में भी दे रखा है, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या पीडीएफ के लिए हमारे telegram channel से जुड़ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Question number thirty three, this is a super important question if you know the meaning of vermin and also you have to know what the vermin.
जिसको भी वर्मिन का मीनिंग पता है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना, ठीक है। अगर एक क्वेश्चन आपके लिए और है, अगर मैं यहाँ पे वर्मिन्स लिखता तो क्या ये सही होता? इसका आंसर भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, मैं कमेंट्स पढ़ूंगा वहाँ पे, आप लोग प्लीज़ बताना, ठीक है। तो vermin does much harm to crops. सबसे पहले तो वर्मिन्स का मतलब दोस्तों होता है हमारे पास, वर्मिन का मतलब होता है कीट पतंगे या कीड़े मकोड़े जो फसल को नष्ट कर देते हैं, ठीक है। अब वर्मिन किस टाइप का है, प्लूरल है कि सिंगुलर है, ये चीज पता होनी चाहिए। जिसको ये चीज पता होगी वो इसका आंसर मार्क कर लेगा, अदरवाइज दिक्कत होगी, ठीक है। कुछ वर्ब है, आपको मैं बताता हूँ, कुछ नाउन है ऐसे जो आपके हमेशा कैसे रहते हैं, देखो थ्री सी, फोर पी और टू बी, ठीक है। ये क्या है, cattle, clergy, cavalry, poultry, police, peasantry, ठीक है, और पीपल। और ये कौन सा, वायरस और वर्मिन। ये किस टाइप के हैं, ये अपने साथ हमेशा क्या लेते हैं, हमेशा ये प्लूरल लेते हैं, ठीक है। हमेशा क्या करते हैं, प्लूरल लेते हैं। तो अब जब प्लूरल लेते हैं तो डज कौन सी वाली वर्ब है, सिंगुलर वाली, तो प्लूरल फॉर्म क्या इसका होगा, डू। तो यहाँ पे सही क्या होगा, डू। तो option number two, B option यहाँ पे सही होगा। क्लियर? उम्मीद करता हूँ आपको चीज़ें क्लियर हो रही होगी, और नहीं समझ में आ रहा तो वीडियो को पॉज करके आप अब रिवाइंड करके देख सकते हो। Question number thirty four, the leader with all his followers are sent to prison. उम्मीद करता हूँ आपने इस क्वेश्चन का आंसर मार्क कर लिया होगा। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में देखो एरर क्या होगा तुम्हारा, देखो वही चीज़ है, गोल्डन रूल आया आपका, विद आया, जैसी विद कीवर्ड है, क्योंकि जनरली विद बहुत कम क्वेश्चंस में आता है, जानबूझ के मैंने इस क्वेश्चन को पिक किया ताकि आप लोगों को चीज़ें क्लियर हो। कॉन्सेप्ट इज द किंग, ठीक है, प्रैक्टिस इज द क्वीन, मेरा ये मानना है। कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर है तो आप कोई भी क्वेश्चन कर सकते हो। विद आते ही आपके दिमाग में जाना चाहिए था फर्स्ट नाउन। फर्स्ट नाउन यहाँ पे कौन सी है आपकी, लीडर। लीडर क्या है, सिंगुलर, तो वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर। आर की जगह क्या जाएगा, इज। क्लियर? तो option number C, third option बिल्कुल करेक्ट होगा यहाँ पे। जिन्होंने भी थर्ड ऑप्शन को मार्क किया वो एक नंबर अपने आप को दे सकते हैं, ठीक है। इसी तरह आप सारे क्वेश्चंस मार्क कर सकते हो। थर्टी वन से लेके फिफ्टी तक आपको लिखना है और उसके बाद एक एक करके सारे चेक करते चलो क्या आपका आंसर था, और लास्ट में टोटल मार्क्स जरूर बताएं, ठीक है। ये वाली चीज़ पहले भी मैंने एक्सप्लेन कर दी है पिछले क्वेश्चन में, तो आप लोग उसको सुन सकते हो। ये वाला कॉन्सेप्ट जो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बताइए गाइस क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का आंसर क्या होगा। These kind of clothes are rather expensive for me to buy. सबसे पहले पता होना चाहिए आपको दीज और दोज में मतलब क्या है। एक होता है दिस और दैट, ठीक है।
These singular है और दोज क्या है, प्लूरल है, ठीक है। These singular, those है प्लूरल, प्लूरल। तो दीज के साथ सिंगुलर वर्ब आएगी। अब वर्ब यहाँ पे कौन सी आनी चाहिए, देखो ना कि <clears throat> इस वाला, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, दीज काइंड्स, ठीक है, these kinds of clothes, option A. ये वाली वर्ब चेंज नहीं करनी, ये क्लॉथ के लिए आई है, ठीक है ना। आप भावनाओं में बह के इसको चेंज कर दो। ये जो वर्ब आई है आर वाली, ये क्लॉथ के लिए आई है, तो यहाँ पे क्या होगा, दीज काइंड्स। ये अच्छा एरर था, 5 अगस्त 2017 के टीयर वन का क्वेश्चन है ये, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होगा। Question number 36 again easiest question है, इसके एक्सप्लेनेशन मैं पहले ही बता चुका हूँ, जिसने भी ध्यान से सुना होगा वो इसको आराम से आंसर कर लेगा। Not only did they offer him good salary but provided him with a beautiful bungalow. अभी बताया था तो कंजंक्शन पेयर होते हैं नॉट ओनली बट ऑल्सो, ठीक है। तो जैसे ही आपने देखा नॉट ओनली, तो आप सबसे पहले खोजो बट ऑल्सो है कि नहीं सेंटेंस में। बट ऑल्सो नहीं है, यहाँ पे क्या है, बट प्रोवाइडेड है, ठीक है। अगर प्रोवाइडेड होता तो चल जाता, बट इससे पेयर क्या है, नॉट ओनली है, तो बट ऑल्सो होना जरूरी है, ठीक है। तो ये एरर हो गई एक तो। दूसरी एग्जाम में एरर किस प्रकार से पूछता, वो पूछता इन्वर्जन का केस। नॉट ओनली दिख रहा है आपको, इन्वर्जन का मतलब क्या होता है कि वर्ब पहले आ जाएगी, सब्जेक्ट बाद में। इसी प्रकार से देखो यहाँ भी सेम टू सेम होगा, but provided with a beautiful bungalow, clear. तो ये चीज़ का भी एरर रखना आपने, नॉट ओनली दे डेट दे देगा एग्जाम में आपको, तो आप वहाँ पे ध्यान से देखते नहीं हो और एरर मार्क कर देते तो बाद में पता चलता है कि वो गलत है, ये गलत होगा, ठीक है। चलिए, तो इसका हो जाएगा option number first, first sorry ये आपका हो जाएगा सेकंड वाला, बट ऑल्सो होगा, क्लियर, सेकंड ऑप्शन सही होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 37, ये अच्छा क्वेश्चन है। अब जिसको थोड़ा सा एक्सेप्शन वाला रूल पता होगा वो इस क्वेश्चन को आराम से मार्क कर लेगा। Question number 37, the rise and fall of the tide are due to lunar eclipse. अब हमने पढ़ा था कि दो नाउन, कौन कौन से दो नाउन कभी भी एंड कीवर्ड से जुड़े तो हमेशा प्लूरल वर्ब लेंगे, बिल्कुल सही पढ़ा था। क्या यहाँ पे भी फॉलो करेगा? नहीं करेगा। रीजन, रीजन ये है कि कभी भी अगर सिंगुलर यूनिट को एक ही चीज़ के बारे में बताया जाए, ठीक है, जो राइज एंड फॉल हो रहा है वो टाइड का हो रहा है, यहाँ पे टाइड की बात हो रही है, तो जब एक ही चीज़ को रिफ्लेक्ट करता है तो उसके हिसाब से जो हमेशा वर्ब रहेगी वो सिंगुलर रहेगी। क्लियर? तो यहाँ पे जो आपका क्वेश्चन का आंसर होगा वो होगा बी। क्या होगा बच्चों? बी। ठीक है, बी में क्या होगा? इज। इज क्यों आया? क्योंकि एक ही चीज के बारे में बात हो रही है।
<clears throat> ठीक है, यहाँ पे सी है, बाई मिस्टेक है, बट आपको बी मार्क करना है। Clear. Question number 38, introduction of tea, coffee and such other beverages have not been without some effect. आप लोग उसका आंसर मार्क करिए, फिर मैं आपको एक चीज़ और पूछूँगा, उसका आंसर भी आप कमेंट पे बताना। देखो इसके अंदर क्या एरर है, सबसे पहले तो इसके अंदर सब्जेक्ट पहचानना है, ठीक है। सब्जेक्ट पहचानना ही मेन काम है Subject Verb Agreement के अंदर। अब वो कैसे पहचानेंगे, आपने क्वेश्चन पूछना है, ठीक है। इंट्रोडक्शन ऑफ टी कॉफ़ी, किसका इंट्रोडक्शन, टी कॉफ़ी का। तो ये अपने आप में किस टाइप की है, सबसे पहले तो ये देखना ये हमारी है सिंगुलर, ठीक है। इंट्रोडक्शन क्या हमारा सिंगुलर है, पर्चा किसी एक चीज़ का होगा ना, तो उसके हिसाब से अगर हम लोग देखें तो इंट्रोडक्शन के साथ हमारी कौन सी वर्ब आनी चाहिए थी, सिंगुलर, जबकि है कैसी, प्लूरल, तो है की जगह क्या हो जाएगा, हैज। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। Clear. Question number 39, super important question again. The secretary and principal of the college are attending the district development council meeting at the collectorate. यहाँ पे क्या एरर है, एक चीज याद रखना बच्चों, अगर अलग अलग, ठीक है, दो नाउन होते हैं और आर्टिकल एक होता है और उसके आगे दा लग जाए, तो इसका मतलब ये होता है एक के आगे दा लगा है और एक के आगे नहीं लगा है, तो इसका मतलब एक ही पर्सन के बारे में बात हो रही है। या तो ऐसे समझ लो कि एक आर्टिकल तो वर्ब कैसा होगा, सिंगुलर, ठीक है। कुछ अपने भी समझाने के फंडे हैं तो समझ सकते हो, समझ लो, ठीक है। अब अगर दो आर्टिकल होते तो वह प्लूरल होती, बट यहाँ पे एक ही आर्टिकल है। एक आर्टिकल का मतलब ये हुआ कि ये एक ही बंदे के बारे में बात कर रहा है, मतलब वही सेक्रेटरी है और वही प्रिंसिपल है। तो जब एक ही बंदे के बारे में बात हो रही तो, तो वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर, तो आर की जगह क्या हो जाएगा, इज। क्लियर। चलिए ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा उसका। क्वेश्चन नंबर 40 आपका है, knowledge of at least two languages is required to pass the examination. Question number 40 का क्या आंसर होगा बच्चों, कमेंट करिए जल्दी से। सबसे पहले सब्जेक्ट देखना है, किसकी जरूरत है, नॉलेज की। देखा आंसर अपने आप देगा। क्वेश्चन आप कभी भी करो सेंटेंस से तो जो आंसर मिलेगा वही आपका क्या सब्जेक्ट होगा। किसकी नॉलेज, सॉरी किसकी, कितनी लैंग्वेज है, knowledge of at least two languages, ठीक है। तो क्या चाहिए हमें, नॉलेज चाहिए, तो नॉलेज क्या होगा आपका, सिंगुलर है, सिंगुलर के साथ कैसी वर्ब आ रही, सिंगुलर, तो सेंटेंस बिल्कुल एरर फ्री है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका option number D. Is it clear guys? आप लोग कमेंट्स जरूर करना लास्ट में कितने क्वेश्चंस का आंसर आपने सही किए हैं। क्वेश्चन नंबर 41, गोल्डन रूल कहता हूँ मैं इसको, ठीक है, ये आप याद रखना, इतनी बार मैं रिपीट कर चुका हूँ इसको।
उसी पे बेस ये क्वेश्चन है। बताइए, patience as well as perseverance are necessary for success. यहाँ पे आपको एक नई चीज़ भी मिलेगी, परसेवरेंस, पेशेंस दोनों होने चाहिए सफलता लेने के लिए, ठीक है। परसेवरेंस मतलब लगातार, कड़ी मेहनत, लगन, ठीक है। परसेवरेंस मतलब लगन, ठीक है। वो तो आजकल आपके लोगों में बहुत कम रह गई है, इसको बढ़ाओ। तो देखो जब भी आपके कीवर्ड कौन कौन से, as well as, together with, along with, in addition to, besides, like, unlike, accompanied by, इस टाइप के कीवर्ड कभी भी देखने को मिल जाएं आपको, तो हमेशा याद रखना जो वर्ब होगी हमेशा फर्स्ट नाउन के हिसाब से आएगी। तो पेशेंस के हिसाब से क्या आना चाहिए था यहाँ पे, इज, क्यों, पेशेंस है सिंगुलर, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर 42 बताइए बच्चों, 42 देखते हैं कौन सही जवाब देता है सही इसका। A hot and a cold spring were found near each other. <coughs> देखो अब इसमें क्या है, एंड लगा हुआ है, बट यहाँ पे बात किसकी चल रही है, स्प्रिंग की। तो स्प्रिंग कैसी है, हॉट भी हो सकती है, कोल्ड भी। तो एक चीज के बारे में बात चल रही है, ठीक है। तो यहाँ पे कैसा होना चाहिए था, वॉज, सिंगुलर यूनिट की बात चल रही है ना, तो कैसा हमारे पास वर्ब चाहिए हमको, हमको चाहिए सिंगुलर वर्ब, क्योंकि स्प्रिंग के बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो वर्ब की जगह क्या हो जाएगा, was, option number C. Is it clear guys? यहाँ पे मार्क कर लेना आप, यहाँ पे ये गलत है, इसमें आपका 42 का सी होगा, इज इट टाइपिंग मिस्टेक हो सकता है। The sum and the substance of his poem are as follows. अब ये सम एंड सब्सटेंस का मतलब अगर आप समझ पाए होगे ना तो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। देखो सम एंड सब्सटेंस का मतलब होता है किसी चीज़ की समरी, समरी का मतलब हो गया सार। इस पोयम का सार इस तरह है, ठीक है। तो अब समरी है वो एक होगी, तो समरी एक है तो वर्ब कैसी होगी, एक, मतलब सिंगुलर, तो क्या हो जाएगा, इज। तो ये होता है फ़ायदा आपकी रीडिंग हैबिट्स का। अगर इस टाइप से आप रीडिंग हैबिट करोगे ना तो आप लोग को बहुत फ़ायदा होगा। इसलिए मैं कहता हूँ कि हमेशा आप चाहे भले कुछ भी पढ़िए, इंग्लिश में पढ़ने की कोशिश कीजिए, ठीक है। डेली पढ़िए आप लोग, एक पेज पढ़िए पर इंग्लिश पढ़िए। अब अभी तो मैं थोड़ी देर पहले आपको रूल बताया था कि एंड अगर दो नाउन जुड़ जाए तो आपने हमेशा प्लूरल करना, उस हिसाब से आप इसको नो एरर मार देते, बट आपका हो जाता गलत। क्यों? क्योंकि एक ही चीज़ के बारे में बात कर रहा है। जब एक यूनिट के बारे में बात कर रहा है, एक ही चीज़ के बारे में बात कर रहा है, पोएम के बारे में बात कर रहा है ये, तो आपका वर्ब कैसा आएगा, सिंगुलर। ये भी टाइपर मिस्टेक है बहुत ज़्यादा, शायद लड़के ने सही टाइप नहीं किया, ठीक है, तो ये आपका सी, यहाँ पे आपका हो जाएगा सी वाला, ठीक है, इज कर लेना इसको, 43 का C. Clear guys. Question number 44 है, again one of the easiest question. Neither of the five brothers are going to attend the party on tenth October. अब काफ़ी लोग इसको देख के सोच रहे होंगे कि नीदर है तो नॉर कहाँ गया, तो ज़बरदस्ती नॉर नहीं निकालना, ठीक है, जब तक पेयर ना दिया जाए तब तक। अब सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि नीदर और नन में डिफरेंस क्या होता है, ठीक है, ये चीज़ क्लियर होना चाहिए। नीदर हमेशा दो लोगों के लिए यूज होगा और नन होगा हमेशा दो से ज़्यादा के लिए। क्लियर बच्चों? और एक चीज़ नेगेटिव सेंस में दोनों यूज होते हैं, तो यहाँ पे करेक्ट यूज़ क्या होगा, यहाँ पे देखो करेक्ट यूज़ अपना होगा, नीदर की जगह क्या आना चाहिए था, नन, ठीक है, क्यों? क्योंकि पांच लोगों की बात हुई है। क्लियर गाइस? ओके, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 45, ये क्वेश्चन है, ten miles is a long distance to cover on foot, ठीक है, ऑन फुट होता है, ये भी चीज़ आपको पता चल गई, नई चीज़ है, कई लोग बाई फुट कर देते हैं बट नहीं होता, ऑन फुट है, ठीक है। टेन मिल्स, टेन माइल्स या टेन माइल्स कह लो, जब भी कोई न्यूमरल नाउन लग जाए, ठीक है, किसी भी उसके नंबर लग जाए, तो वो हमेशा क्या होता है अपना सिंगुलर होता है ना। तो ten miles is a long distance, one kilometre <coughs> one kilometre सही होता बट उससे ज़्यादा हो जाएगा। अगर ये होता वन मील तो हम माइल्स नहीं लिखते, ठीक है, क्योंकि वो सिंगुलर होता। अब अगर टू हो गया तो माइल्स लिखेंगे, ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। एक चीज़ और बताना चाहूँगा, एरर में कभी कभी यहाँ पे तो टेन दे देता है बट यहाँ पे आपको मील दे देगा, आप उसको भावनाओं में पड़ जाओगे और फिर कहोगे सर ये तो नो एरर है, ठीक है। अभी ये नहीं सोचना है कि ये प्लूरल हो गया, टेन लगने से क्या हुआ, न्यूमरल नाउन है, न्यूमरल नाउन ऑलवेज सिंगुलर होता है, ठीक है, न्यूमरल नाउन ऑलवेज सिंगुलर होता है, ये मैंने नाउन के टॉपिक में अच्छे से पढ़ाया था। क्वेश्चन नंबर 46, तो इसका आंसर हो जाएगा नो एरर, ठीक है। 46 है, the tiger was not the only dangerous animal in the forest, there was hyenas too. ये अच्छा क्वेश्चन है बच्चों। The tiger was not the only dangerous animal in the forest, there was hyenas too. तो देखो इसमें क्या है, इसमें एक आपकी एरर आ रही है कि डेंजरस एनिमल नॉट ओनली लगा हुआ है। तो अब देखो देयर के साथ पता है आपको कैसा आता है, देयर है प्लूरल, तो वर्ब कैसी आएगी, प्लूरल। तो क्लियर यहाँ पे पता चल गया आपको, है ना। कैसे पता चला हमें कि tiger was not the only dangerous animal, tiger ही नहीं है बट जंगल में क्या और भी जानवर है, तो देयर वर हीनास, प्लूरल की बात चल रहा है ना, तो प्लूरल के लिए क्या होगा, प्लूरल वर्ब, तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, ठीक, वर।
Question number 47, the type of qualities you acquire depend upon your company and so you associate yourself with simple and good nurtured people. ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसमें काफ़ी लोग को कन्फ्यूजन होती है, वो मैं बताता हूँ आगे क्या कन्फ्यूजन आप लोग करोगे। सबसे पहले तो इसका आंसर मैक्सिमम लोग जहाँ तक मुझे लग रहा है नो एरर मारेंगे, ठीक है, बट नो एरर नहीं है इसका आंसर। रीज़न क्यों? सब्जेक्ट क्या हमारा? टाइप, टाइप के हिसाब से क्या आना चाहिए? सिंगुलर वर्ब, और सिंगुलर वर्ब बनती है एस और ई एस लगाने से। क्लियर? तो यहाँ पे हो जाएगा डिपेंड्स, ठीक है। अब एक चीज़ रखना, नाउन में और वर्ब में दो अंतर होते हैं। नाउन प्लूरल बनती है हमारी, ठीक है, एस और ई एस लगा के, क्लियर। और वर्ब सिंगुलर कब बनती है? जब उसमें एस लग जाता है, और जब प्लूरल कब बनती है? जब एस में हट जाता है। तो ये चीज़ आप याद रखना, एक बार फिर से सुन लो, नाउन का प्लूरल बनाते हैं एस या ई एस लगा के, बट वर्ब का सिंगुलर होता है एस और ई एस लग के, ठीक है। वर्ब सिंगुलर कब बनती है? जब एस और ई एस में लग जाता है। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, करेक्ट क्या हो जाएगा? डिपेंड्स, ठीक है। 48, he is one of the tallest boy in the class. काफी फ्रीक्वेंटली क्वेश्चन आस्क्ड है। कभी भी वन ऑफ की बात आए, ठीक है, याद रखना वन ऑफ कीवर्ड मिल जाए उसके बाद हमेशा नाउन कैसे आएगी? प्लूरल। तो क्या हो जाएगा? नाउन यहाँ पे कौन है? बॉय, तो ये जगह बॉयज, ठीक, ऑप्शन नंबर बी। हमेशा याद रखना वन ऑफ के बाद हमेशा नाउन कैसे आएगी? Plural. Many a boys have not done their homework, ये भी बताया था मैंने लास्ट लेक्चर में, इसी टाइप के क्वेश्चंस कराए थे, वहाँ पे कॉन्सेप्ट क्लियर किया था कि अगर मैनी ए आ जाए तो हमेशा सिंगुलर लेगा। अब यहाँ पे एक से ज़्यादा भी क्वेश्चंस हो सकते हैं एरर में, क्वेश्चंस में एक से ज़्यादा एरर है, ठीक है। इस क्वेश्चन के सारे आपने एरर लिखने हैं कमेंट सेक्शन में क्या क्या है, ठीक है। मैं इस क्वेश्चन को बाद में बताऊंगा, इसको पिन में कर दूंगा, ठीक है बच्चों। There appear a number of problem and I really do not how to solve them. A number of कभी भी मैंने कहा था कि एक आ जाए, ठीक है, तो इसमें क्या होता है? ए नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स, ठीक है, ए नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स, क्यों? क्योंकि कभी भी one of the, a number of, ठीक है, तो यहाँ पे कैसा आएगा, प्रॉब्लम्स मतलब प्लूरल आएगा, ठीक है, प्लूरल आता है हमेशा, याद रखना, नंबर ऑफ या कुछ भी हो, मतलब वन ऑफ द, ऑफ के बाद हमेशा प्लूरल आता है। तो यहाँ पे क्या जाएगा, प्रॉब्लम्स। क्यों आता है? क्योंकि बहुत सारी चीज़ों की बात कर रहे हैं, एक प्रॉब्लम है बहुत सारी में से, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 49 का आंसर आप लोग मुझे बताओगे, ठीक है, कमेंट सेक्शन में, अगर आप लोग सेशन पूरा देखे हो। इज इट क्लियर गाइस? और लास्ट में जरूर बताएं कितना मार्क्स आपने स्कोर किया है। आ, चलो बता देते हैं आपको 49 का भी आंसर, नहीं तो आप लोग कहोगे सर एक क्वेश्चन गड़बड़ कर रहे हैं, ठीक है। मैनी ए बॉय, जब भी एक की बात हो, ठीक है, मैनी ए लगाओ तो नाउन भी सिंगुलर और वर्ब भी सिंगुलर और प्रोनाउन भी सिंगुलर। मैनी ए, तो यहाँ पे हो जाएगा बॉय और ये हो जाएगा हैज और प्रोनाउन हो जाएगा हिज, ठीक है। तो ये तीन एरर है, क्लियर। तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन मैं जानबूझ के क्रिएट किया था और उम्मीद करता हूँ सेशन आपको पसंद आया होगा। दोस्तों पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक का बटन अवश्य दबा दें, और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं क्या अच्छा नहीं लगा, डिसलाइक मत मारें क्योंकि वीडियो बहुत मेहनत से बनती है दोस्तों। और अगर आपने हमारे telegram channel से नहीं जुड़ा है तो आप telegram channel से जुड़ सकते हो, t.me/sscmentorsofficial ये हमारा है, ठीक है, तो, आपका ये telegram channel पे, और लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, SSC mentors लिखोगे आप, आ, आ जाएगा आपका चैनल पर, ठीक है, चैनल का नाम आ जाएगा, SSC mentors लिख देना आप टेलीग्राम पे सर्च करोगे तो आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ सेशन आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया तो प्लीज़ अपने दोस्तों तक शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इन्वाइट करें। जल्दी हम लोग आपकी जो अर्थमेटिक और एडवांस मैथ्स की सीरीज है टॉपिक वाइज टीसीएस वाली वो स्टार्ट करेंगे, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग लोगों को जोड़ें और अपने दोस्तों तक भी पहुंचाएं इस सीरीज को, ताकि सभी को फ़ायदा हो। थैंक यू। गई।